नमस्कार साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज 12 जनवरी 2023 है। आज जो प्रथम शिफ्ट में सीटेट का पेपर हुआ है, इस वीडियो में mathematics के जितने भी क्वेश्चन हैं सभी क्वेश्चनों को कंप्लीट करेंगे। इससे पहले हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र पर एक वीडियो बना चुके हैं, आप जाके देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके। साथियों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसमें क्वेश्चन नंबर इकतीस पूछा गया है, एक रेलगाड़ी नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से मंगलवार को तीन पंद्रह, तीन बज के पंद्रह पी एम पर, यानी तीन बज के पंद्रह पी एम पर चली और मुंबई सेंट्रल पर अगले दिन नौ यानी नौ चालीस ए एम पर पहुंची, यानी सुबह के टाइम पर पहुंची। उस रेलगाड़ी द्वारा पूरी यात्रा में किस लिया गया समय बताइए, यानी तीन पी एम से लेकर, यानी शाम के तीन पी एम से लेकर सुबह के तीन पी एम पंद्रह ए एम तक, यानी बारह घंटे हो जाएंगे आपके, बारह घंटे। और इसमें कितने घटेंगे, इसमें इसमें बारह और तीन में से चालीस तक, नौ चालीस, नौ चालीस में से आपके तीन और छः, यानी छः घंटे। और इसमें नौ से लेकर तीन, चालीस में से पंद्रह गए तो कितने बचे आपके, ये बचेंगे पाँच और तीन पैंतीस और छः इसमें ये, यानी अठारह पैंतीस, अठारह पैंतीस नहीं जीरो पाँच और ये पच्चीस आएगा यहाँ, तो ये अठारह पच्चीस आएगा। ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बत्तीस, बत्तीस में पूछा है, एक स्थान ए से स्थान बी की दूरी का मानचित्र पर आठ दशमलव सात सेंटीमीटर है। यदि मानचित्र पर एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर की दूरी भूमि पर दो किलोमीटर के बराबर है तो दोनों स्थानों के बीच की दूरी मीटर में कितनी होगी। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। बत्तीस का सही आंसर क्या होगा साथियों, बत्तीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा सॉल्व करने पर, यानी ग्यारह हजार छः सौ मीटर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैतीस, तैतीस में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पूर्ण घन नहीं है, यानी पूर्ण घन नहीं है, घन पूछा है साथियों। पाँच सौ बारह यह आपका आठ का घन है, और सात सौ उनतीस ये नौ का घन है, और दो सौ सोलह ये दिए दो सौ सोलह आपका कितने का, पाँच सौ बारह छः का, छः का घन है ये आपका और छः सौ छियासठ, ये किसी का घन नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर ये पूर्ण घन नहीं होगा, ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा इसमें, यानी पूर्ण घन नहीं है ये पूछा है आपको, तो ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस। चौंतीस में एक पौधे का शुद्ध चार्ट नीचे दिया गया है। ये एक तरफ दिन दे रखे हैं, दूसरे दिन पौधे की लंबाई सेंटीमीटर में दे रखी है, यानी जीरो जीरो वाले दिन जीरो, पाँचवा दिन टू पॉइंट सेवन, दसवां दिन सिक्स पॉइंट टू और पंद्रहवां दिन एट पॉइंट नाइन और बीसवां दिन इलेवन पॉइंट थ्री। तो पौधे की लंबाई में सबसे कम वृद्धि कब हुई, इसमें ये पूछा गया है। तो ये पाँच पाँच के दिन के हिसाब से बढ़ी है, यानी पाँच इसमें, पाँच इसमें और पाँच इसमें और पाँच इसमें। तो इसमें आप देख लीजिए इसमें कम कितनी आई, टू पॉइंट सेवन इसमें हुई है और इसमें कितनी हो जाएगी, सात और पाँच बारह, सात और तीन दस और दो बारह। तो इसमें से ये घटाया जाएगा, इसमें से ये घटाया जाएगा। तो ये किसमें कौन से दिन में कम वृद्धि हुई है, इसे सॉल्व करने पर आपका साथियों ऑप्शन नंबर चौंतीस का सही आंसर तीसरा हो जाएगा, यानी पंद्रह से बीस दिन के बीच में, यानी पंद्रह से बीस दिन के बीच में, यानी ग्यारह दशमलव तीन में से आठ दशमलव नौ, यानी तेरह, नौ दस ग्यारह बारह तेरह, चार आ जाएंगे इसमें और ये हो जाएंगे दस, और यानी टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर ये वृद्धि हुई है इसमें। यहाँ पर कितनी वृद्धि हुई है, टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर वृद्धि हुई है इसमें। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, इसमें जो सबसे कम वृद्धि हुई है, क्वेश्चन नंबर पैंतीस। पैंतीस में पूछा है गौरव ने स्टेशन ए से स्टेशन बी तक की दूरी 20 किलोमीटर दो सौ सैंतीस मीटर तय की, फिर उसने स्टेशन बी से स्टेशन सी तक की बत्तीस किलोमीटर तीन सौ पचपन मीटर दूरी तय की। इसके बाद उसने स्टेशन सी से स्टेशन डी तक की तैंतालीस किलोमीटर पाँच चार सौ अट्ठावन मीटर दूरी तय की। गौरव द्वारा तय की गई कुल दूरी क्या है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको चुन के बताना है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस का सही आंसर क्या होगा साथियों? क्वेश्चन नंबर पैंतीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी छियानवे किलोमीटर पचास मीटर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छत्तीस। छत्तीस में पूछा है गुणनखंडों को, गुणनखंडों और गुणजों के बारे में, गुणनखंडों और गुणजों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांट के बताना है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस का सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी अड़तालीस तीन का गुणन है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस। सैंतीस में पूछा है संख्या two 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 को पढ़ा जाएगा।
यानी इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, यानी दो लाख बाईस हजार दो सौ बाईस, दो लाख बाईस हजार दो सौ बाईस, यानी ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर सैंतीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस, अड़तीस में पूछा गया है पैंसठ हजार तीन सौ छिहत्तर और इक्यानवे हजार इक्यानवे और पैंतीस हजार पाँच सौ पचास के योग में क्या जोड़ा जाए कि परिणाम चौबीस हजार नौ सौ दो लाख उनचास हजार छः सौ सैंतीस प्राप्त हो। तो ये साथ ही इसको जोड़ लें पहले, यानी पैंसठ तीन सौ छिहत्तर, साथ ही इसे सॉल्व करने पर आप सॉल्व कर लीजिए। इसे सॉल्व करने पर इसका सही आंसर अड़तीस का ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। अगर नहीं सॉल्व होता है तो मैं बता दूं, इसको और इसको ये तीनों का योग करके इसमें से घटा देंगे, यानी जो आएगा ये आएगा आपका सत्तावन हजार छः सौ बीस। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतालीस, उनतालीस में पूछा है एक घड़ी की सुइयों द्वारा एक समकोण बनाया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा समय एक समकोण को प्रदर्शित करता है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांट के बताना है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का सही आंसर क्या होगा? साथ ही उनतालीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस, चालीस में निम्नलिखित में से कौन सा सही है, ये आपको दे रखा है, इसमें से आपको सही छांटना है। क्वेश्चन नंबर चालीस का सही आंसर आपको बताना है। चालीस का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी ये आपका सही होगा सॉल्व करने पर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतालीस, इकतालीस में पूछा है एक भाग के प्रश्न में भागफल भाजक का चार गुना है और शेषफल भाजक का एक चौथाई है, यदि शेषफल आठ है तो भाज्य क्या होगा। साथियों इसे सॉल्व करने पर इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी इकतालीस सौ चार। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयालीस, बयालीस में पूछा है विजय और उसकी मित्र ने बयालीस हजार का कर्ज एक नाव खरीदने के लिए किया। उन्होंने दो वर्ष में समान मासिक किस्तों में सैंतालीस हजार चालीस वापस किए। उन्होंने हर महीने कितनी राशि वापस की? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांट के बताना है। बयालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों बयालीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ साठ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैतालीस, तैतालीस में पूछा है नसीमा के पास पाँच रुपये, दस रुपये और बीस रुपये के सिक्के हैं। पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या दस रुपये के सिक्कों की संख्या की तिगुनी है और बीस रुपये के सिक्कों की संख्या दस के सिक्कों की संख्या की आधी है। यदि उसके पास बीस रुपये के आठ सिक्के हैं तो उसके पास कुल कितनी राशि है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांट के बताना है। तैतालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों तैतालीस का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी पाँच सौ साठ रुपये।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस। चौवालीस में पूछा है आकृतियों के उस युग्म को चुनिए जिसकी कोई भी सममिति रेखा नहीं है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको चुन के बताना है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस का सही आंसर क्या होगा? इसका right answer option number second हो जाएगा, यानी विषम त्रिभुज और समांतर चतुर्भुज। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। पैंतालीस में पूछा है, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस में पूछा है किसी दुकान पर निम्न दर सूची प्रदर्शित की गई है। ये एक तरफ दे रखे हैं सौ सेब, आम, अमरूद, अंगूर और संतरा प्रति दर प्रति केजी है। ये आपके एक सौ बीस रुपये, चौरासी, अस्सी और छियानवे और नब्बे। तो रेणु ने डेढ़ के जी से दो के जी संतरे और ढाई के जी अंगूर और पाँच सौ के जी अमरूद और एक सही एक बट्टे चार के जी आम खरीदे। उसने इस सभी फसलों के लिए कितनी धनराशि अदा की? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का सही आंसर क्या होगा? पैंतालीस का सही आंसर साथियों ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी पाँच सौ उनतीस। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियालीस। छियालीस में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा संदर्भ आधारित गणित शिक्षण और अधिगम का सर्वाधिक उपयुक्त उदाहरण है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको चढ़ के पढ़ के बताना है। क्वेश्चन नंबर छियालीस का सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर छियालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी समूहों में काम करते हुए विद्यार्थियों का अपने घरों से लाए गए राशन के बिलों पर चर्चा एवं उनका विश्लेषण करना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। सैंतालीस में पूछा है, सैंतालीस में ये सवाल दे रखा है सत्ताईस इंटू फोर को हल करने के लिए एक छात्र निम्नलिखित रणनीति का प्रयोग करती है। यह आपको सवाल दे रखा है, वह जोर से कहती है कि उत्तर 108 है। निम्नलिखित में से कौन सा छात्रा द्वारा उपयोग की गई रणनीतियों के लिए अति उपयुक्त है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छाट के बताना है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी छात्रों ने गणित गणन के लिए प्रतिकारी यानी कॉम्पेंसेशन रणनीति का उपयोग किया है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस। अड़तालीस में पूछा है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा गणित के शिक्षण अधिगम को सुधारने यानी बेहतर बनाने के लिए ही लिए दी गई सिफारिशों से में से एक सिफारिश को निरूपित करता है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छाट के बताना है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का सही आंसर क्या होगा?
साथियों क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, यानी आकलन पद्धति को बदलना जिससे विद्यार्थियों के प्रक्रियात्मक ज्ञान के स्थान पर गणितीकरण योग्यताओं की परख हो। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर उनचास। उनचास में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा गणित के प्रति भय का उपयुक्त कारण नहीं है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको पढ़ के बताना है। उनचास का सही आंसर क्या होगा? साथियों उनचास का सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी अधिगमकर्ताओं की गणितीय अक्षमताएं। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर पचास। पचास में पूछा है, भिन्न का उपयोग निम्नलिखित में से किन तरीकों से हो सकता है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं। पहला दे रखा है एक पूर्ण के अंश को निरूपित करने के लिए, बी संख्या रेखा पर एक बिंदु को अभिकल्पित करने के लिए, सी वस्तुओं के संग्रह के एक अंश को निरूपित करने के लिए, डी विभाजन पर आधारित समस्या के परिचय के लिए। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छड़ के पढ़ के बताना है। क्वेश्चन नंबर पचास का सही आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी ए बी सी तीनों सही होंगे इसमें, ए बी और सी तीनों सही होंगे, ऑप्शन नंबर डी इसमें गलत होगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इक्यावन। इक्यावन में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक रचनात्मक गणित की कक्षा का अति उपयुक्त उदाहरण है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको पढ़ के बताना है। इक्यावन का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी एक समस्या के समाधान को खोजते समय विद्यार्थी अन्वेषण में व्यक्त संलग्न है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर बावन। बावन में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सी ज्यामितीय में एक प्रक्रिया नहीं है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको पढ़ के बताना है। क्वेश्चन नंबर बावन का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी प्रक्रियात्मक प्रवाह। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर तिरपन। तिरपन में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गणित की प्रकृति के संदर्भ में उपयुक्त नहीं है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांट के बताना है। क्वेश्चन नंबर तिरपन का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी यह विज्ञान की तरह है जो कि अवलोकन पर आधारित है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौवन। चौवन में पूछा है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गणितीय खेलों के बारे में सही है? ये दे रखा है, गणितीय खेलों को आम दिनचर्या वाले खेलों की तरह होना चाहिए। बी दे रखा है, गणितीय खेल बच्चों को अनुपदेशात्मक प्रतिपुष्टि प्रदान करते हैं।
सी दे रखा है गणितीय खेल बच्चों में अनुमान, पूर्व ज्ञान और योजना तैयार करने को बढ़ावा देते हैं। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। चौवन का सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी बी और सी, यानी बी और सी सही होंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचपन। पचपन में पूछा है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार प्राथमिक कक्षाओं में गणित पाठ्यचर्या खाली स्थान दे रखा है होनी चाहिए। ए दे रखा है सुसंगत, बी दे रखा है महत्वाकांक्षी और सी दे रखा है महत्वपूर्ण। मानक कलन विधियों पर बल देने वाली। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांटना है। पचपन का सही आंसर क्या होगा? साथियों पचपन का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी ए और बी, यानी सुसंगत और महत्वाकांक्षी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छप्पन। छप्पन में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा गणितीय निर्देशन यानी मॉडलिंग पर अति उपयुक्त है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांट के बताना है। छप्पन का सही आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर छप्पन का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी एक घन वन में वृक्षों की संख्या का अनुमान लगाने के लिए गणितीय निर्देश यानी मॉडल का निर्माण करना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्तावन। सत्तावन में पूछा है निम्नलिखित में कौन सा प्राथमिक कक्षा के विद्यालयों में गणित अधिगम को प्रोत्साहित करने के लिए उपयुक्त नहीं है? ए अवधारणा को उनके दैनिक जीवन के अनुभवों से जोड़ना, बी प्रक्रिया की वजह उत्पन्न पर बल देना, सी शिक्षण सामग्री का उपयोग करके अमूर्त अवधारणाएं पढ़ाना। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांट के बताना है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन का सही आंसर क्या होगा? सत्तावन का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी केवल इसमें बी सही है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन। अट्ठावन में पूछा है निम्नलिखित में से कि इसकी गणित में विद्यार्थियों के समालोचनात्मक चिंतन को प्रोत्साहित करने की संभावना अधिक है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांट के बताना है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन का सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी 24 सेंटीमीटर परिमाप वाले आयत की लंबाई और चौड़ाई कितनी होगी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59। 59 में पूछा है एक समोसे को देखकर एक बच्चा उसे त्रिभुज कहता है। वैन हेलो हेले के ज्यामितीय विकास के सिद्धांत के अनुसार वह बच्चा ज्यामितीय विवेचन के लिए खाली स्थान स्तर पर है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांट के बताना है। 59 का सही आंसर क्या होगा? 59 का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, या दृष्टिकरण। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर साठ। साठ में पूछा है एक प्राथमिक कक्षा के अध्यापक अपने विद्यार्थियों से पाँच हजार छत्तीस को अंकों में लिखने के लिए कहते हैं। अधिकांश विद्यार्थियों ने इसका उत्तर 536 लिखा। निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण रणनीति इस त्रुटि को सुधारने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांट के बताना है। क्वेश्चन नंबर साठ का सही आंसर क्या होगा?
साथियों क्वेश्चन नंबर साठ का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी तीन अंकीय और चार अंकीय संख्याओं के स्थानीय मान की अवधारणा को सरल करना। साथियों मैथ के जितने भी क्वेश्चन हैं इस वीडियो में हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर पहली बार हैं आप तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।